आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं लड्डू गोपाल की एक satya ghatna, जिसको सुनकर आपके दिल में भी laddu gopal के प्रति श्रद्धा भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो ये जो satya ghatna है ये बहुत ही दर्द भरी मर्म स्पर्शी satya ghatna है। तो ये satya ghatna है एक मैया की और उनके एक बेटे की, मतलब उनका छोटा सा बेटा होता है और मैया होती है। लेकिन वो जो मैया होती हैं वो उनकी जो परिस्थिति होती है वो बहुत गरीब होती हैं, वो पैसे वाली बिल्कुल भी नहीं होती। तो एक बार क्या होता है कि जो इनका बेटा था उसका नाम था गोपाल, और वो अकेला रहता है। और एक बार वो खेलने जाता है अपने आस-पास में जो उसके फ्रेंड थे उनके पास खेलने जाता है। तो वो सब ऐसे पहले खेले और फिर बाद में बताने लगे कि अरे अब हम जा रहे हैं, घर जाना है क्योंकि हमें सुबह स्कूल जाना है। तो उसके मन में भी ये बात आती है कि अरे ये लोग तो स्कूल जाते हैं, काश मैं भी जाता और आज मैं मैया से अपनी जाके बोलूँगा कि मैया मेरा मुझे भी स्कूल जाना है और मेरा भी एडमिशन करा दो आप, ऐसे मैं बोलूँगा। तो जब वो खेल के आता है और अपनी माँ से कहता है कि मैया आज मेरा भी एडमिशन करा दो ना, कल कह रहे थे सारे बच्चे, आज कह रहे थे सारे बच्चे कि कल हम स्कूल जाएंगे, तो मैं तो स्कूल जाता नहीं हूँ, तो आप मेरा एडमिशन क्यों नहीं कराती हो, मुझे भी स्कूल जाना है। तो फिर उसकी जो माँ होती है वो समझाती है कि बेटा मेरे पास देख इतने पैसे तो हैं नहीं, मैं घर घर जाके काम करती हूँ और फिर जिस जो भी पैसा होता है उससे मैं अपना और तेरा जीवन यापन होता है, तो इतने पैसे तो हैं नहीं बेटा, स्कूल में बहुत पैसे लगते हैं। लेकिन जो गोपाल होता है वो कहता है कि मैया तू ही तो कहती है ना कि ये जो laddu gopal हैं अपने घर में वो तो सबकी सुनते हैं, तो आज मैं सबसे पहले ना जब खेल के आया हूँ तो मैं laddu gopal से ही बोला हूँ कि laddu Gopal आज मेरी विनती सुन लो ना, मेरी प्रार्थना सुन लो और मेरा एडमिशन करा दो, तो देखना वो ज़रूर करा देंगे ऐसे एडमिशन मेरा। तो ऐसे सुन के उसकी जो मैया होती है वो बड़ी दंग रह जाती है कि देखो नन्हा सा बालक है, इसको क्या पता कि कौन एडमिशन कराएगा, हम गरीबों की कौन सुनेगा, ऐसे वो करके। लेकिन फिर वो अपने मंदिर में जाती हैं और laddu Gopal से प्रार्थना करती हैं कि हे laddu Gopal, ये बच्चा है, ये बाल मन है, अगर आप सच में बच्चों की सुनते हो और कहते हैं ना कि बच्चे भगवान का रूप होते हैं, तो प्लीज़ आप उसकी सुन लेना, जिसमें कि उसका विश्वास आपके प्रति हमेशा बना रहे, उसको ये ना लगे कि नहीं भगवान सुनते नहीं हैं, ऐसे करके वो भी प्रार्थना करके और है तो सो जाती हैं।
अब क्या होता है कि सुबह होती है और है तो सारे बच्चे तैयार हो हो के स्कूल की यूनिफॉर्म पहन के अपना बैग लेके जाने लगते हैं और वहीं पे दरवाजे के पास गोपाल खड़ा खड़ा उनको देखता है, क्योंकि इसका मन बड़ा करता है, बड़ा होशियार बच्चा है वैसे तो ये बहुत अंच बच्चा है और पढ़ने के मामले में उसको लगता है कि काश मैं भी स्कूल जाता और ऐसे उदास होके उनको देखने लगता है और laddu gopal से कहता है कि देखो laddu gopal, मैंने तुमसे कहा था ना कि मेरा भी एडमिशन हो जाए, लेकिन मेरा एडमिशन कैसे होगा, मेरी मैया के पास तो इतने पैसे हैं नहीं, तो मैं तो ऐसे ही रहूँगा, सारे बच्चे तो पढ़ लेंगे और उनके पास तो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होंगी और मैं तो कुछ नहीं कर पाऊँगा। ऐसे कह के laddu gopal के पास जाता है वो छोटा सा बच्चा और बड़ा दुखी हो जाता है और कहता है कि laddu gopal, अगर आप मुझे आ, मेरा एडमिशन करवा देते हो ना, आप तो भगवान हो, आप तो सब कुछ कर सकते हो, मैया मेरी ऐसे कहती है कि आप जो चाहो वो कर सकते हो और आप सबकी सुनते हो, तो आप मेरी सुनो और मैं आपको ज़रूर कुछ खाने के लिए दूंगा। ऐसे लालच दे दे, क्योंकि बाल मन है ना, जैसे हम बच्चे बच्चों के साथ करते हैं वैसे ही वो भी कर रहा था। तो ऐसे करके और अब जब ल, जो laddu gopal से इतने प्यार से मांगेगा तो उसकी laddu gopal क्यों नहीं सुनेंगे। उसके तो बिल्कुल सामने ऐसा लग रहा था कि जैसे laddu gopal से ही बात कर रहा हो, वो कृष्ण भगवान से ही बात कर रहा हो और कृष्ण भगवान कह रहे हो कि गोपाल तू चिंता मत कर, मैं तेरा एडमिशन करवाऊँगा। अब क्या था कि दूसरे दिन होती है और है तो <coughs> ये जो गोपाल था ये बड़े उदास होके स्कूल के पास ही वहाँ पे खड़ा होके ऐसे देख रहा था। वो बच्चे पढ़ रहे थे और ये बाउंड्री के पास, गेट के पास खड़ा होके ऐसे बैठ के उदास होके खड़ा था और देख रहा था कि कैसे बच्चे पढ़ रहे थे, पढ़ रहे हैं, काश मैं भी इस गेट के अंदर जा पाता। ऐसे दुखी होके बड़ा उदास होके बैठा रहता है। इतने में एक कोई सज्जन से आते हैं और मतलब अच्छे सूट बूट पहने, अच्छे कोई पैसा वाला इंसान आता है। ऐसा लग रहा था कि जैसे उनको साक्षात भगवान ने ही भेजा हो, laddu gopal ने ही भेजा हो। और वो कहते हैं कि बेटा तू बाहर क्यों खड़ा है, अंदर क्यों नहीं जा रहे। तो वो गोपाल जो भोला भाला वो कहता है कि सर जी मैं स्कूल नहीं जाता हूँ, मैं पढ़ाई नहीं करता हूँ। तो वो पूछते हैं कि क्यों तुम पढ़ाई क्यों नहीं करते, देखो तुम्हारे बराबर के बच्चे वो अंदर पढ़ाई कर रहे हैं, जाओ तुम भी पढ़ाई करो। तो फिर वो रोते हुए ऐसे कह देता है कि सर जी मेरी जो मैया है ना, हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम अपने स्कूल में एडमिशन करा सकें, हम लोग बहुत गरीब हैं, लेकिन मैंने laddu gopal से बोला है तो वो मेरा एडमिशन ज़रूर करा देंगे, क्योंकि मेरी मैया कहती है कि laddu gopal सबकी सुनते हैं। तो वो जो थे वो बड़े समझदार थे और पैसे वाले भी थे, तो वो कहते हैं, वो तुरंत समझ जाते हैं कि ये बच्चा है, बाल मन है, ये बड़ा भोला बच्चा है और बड़ा होनहार बच्चा है, क्योंकि किसी किसी बच्चे के चेहरे में इतना तेज होता है कि वो देख के ही समझ जा समझ में आ जाते हैं। तो वो जो होते हैं वो वो कहते हैं कि बेटा हाँ हाँ अब तो मुझे ना तुम्हारे laddu gopal ही भेजे हैं, उन्होंने कहा है। और पहले वो नाम पूछते हैं कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वो बताता है कि मेरा नाम गोपाल है। तो वो कहते हैं कि हाँ तेरे तुम्हारे laddu gopal ही मुझे भेजे हैं और उन्होंने कहा है कि गोपाल का एडमिशन कराना है, इसलिए तो मैं आया हूँ। अब तो ये सुन के इतना गोपाल इतना खुश हो जाता है, इतना खुश हो जाता है कि पूछो मत। उसको तो लगता है कि हाँ मेरे laddu gopal मतलब उन्हीं ने भेजा है, अब उसको क्या पता कि किसने। और ये हकीकत बात है, ये सब कुछ वही कर रहे थे। आप बिल्कुल विश्वास मानिए, अगर आप दिल से भगवान से कनेक्ट हैं ना और सच्चे मन से, निश्चल मन से अगर हम भगवान को मन, मनाते हैं या भगवान से मांगते हैं तो भगवान हमारी ज़रूर विनती जनू ज़रूर विनय स्वीकार करते हैं। अब क्या था कि बच्चे उसको गोपाल को वो जो थे वो कोई जो भी रहे हों, वो ये सोचिए कि वो भगवान के दूत ही थे। अब वो लड्डू उसको गोपाल को स्कूल के अंदर ले जाते हैं और वहाँ पे जो भी प्रिंसिपल रहा हो, जो भी रहा हो, उनके पास जाते हैं और गोपाल का एडमिशन कराते हैं। अब एडमिशन के साथ साथ गोपाल से कहते हैं कि अच्छा गोपाल तेरा एडमिशन अब हो गया, अब तुम कल से स्कूल आना। तो अब गोपाल कहता है, गोपाल तो बड़ा होशियार, गोपाल कहता है कि उस स्कूल तो आऊँगा पर कैसे आऊँगा, मेरे पास तो बैग भी नहीं है, मेरे पास तो बुक्स भी नहीं है, पेन भी नहीं है, फिर मैं लिखूँगा क्या, तो आप मुझे वो नहीं दिलाओगे? तो ऐसे कहते हैं। तो वो जो थे वो बड़े हम मतलब बहुत हंसने लगते हैं, बोले हाँ हाँ वो भी दिलाऊँगा। तो फिर बाद में उसको छोटा सा तो गोपाल था ही, मतलब इतना सोच लीजिए कि फर्स्ट क्लास का बच्चा जितना होता है उतना छोटा बच्चा था। अब उसको गोदी में उठा लेते हैं, उसकी ऐसी प्यारी प्यारी बातों से वो करके, और उसको फिर मार अपनी गाड़ी में बिठा लेते हैं, क्योंकि बहुत पैसे वाला इंसान था। तो उसको अपनी गाड़ी में बिठालते हैं और है तो उसको मार मार्केट ले जाते हैं। मार्केट में उसके लिए बहुत अच्छा अच्छा वाला बैग ख़रीदते हैं, उसके लिए बुक्स ख़रीदते हैं, यूनिफॉर्म ख़रीदते हैं, सब कुछ ख़रीदते हैं और कहते और शूज़ वूज़ मतलब पूरी ड्रेस बैग सब कुछ ख़रीदते हैं स्कूल का। अब ये देख के लड्डू गोपाल, ये गोपाल बहुत खुश हो जाता है, इतना खुश हो जाता है कि पूछो ना। उसको सब कुछ यही लग रहा था उसको कि मेरे ये सब laddu gopal ही कर रहे हैं और मैया बिल्कुल सही कहती हैं। ये होता है बाल मन। बाल मन में जैसे भी विचार डाल दो ना तो उनको वैसे ही, इसलिए कहते हैं कि बच्चों को हमेशा अच्छी अच्छी बातें सिखानी चाहिए।
तो अब वो बहुत खुश हो जाता है गोपाल। और है तो जैसे ही वो कहते हैं कि अब हो गया ना सब कुछ, देखो अब तुम्हारा बैग भी हो गया, यूनिफॉर्म भी हो गई, सब कुछ हो गई, अब सिर्फ तुमको पढ़ाई करना है और पढ़ाई करके बहुत अच्छा इंसान बनना है। और और ऐसे कहते हैं कि मेरे से प्रॉमिस करो कि आप बहुत अच्छे से मन लगा के पढ़ाई करोगे और बहुत अच्छा इंसान बनोगे। तो वो गोपाल जो है वो उनसे उनसे प्रॉमिस करता है और कहता है कि सच में मैं पूरी अपनी कोशिश करूँगा कि मैं बहुत अच्छा इंसान बनूँ और बहुत मन लगा के पढ़ाई करूँगा, आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूँगा, ऐसे कहता है और आने लगता है। फिर उसको याद आती है कि अरे मैंने तो laddu gopal से कहा था कि अगर आप मेरा एडमिशन करा दोगे तो मैं आपको कुछ खाने के लिए लाऊंगा। उसको तुरंत याद आ जाता है। और जब वो अपनी गाड़ी में बैठने लगते हैं, वो जो भी थे, तो उनसे कहता है, उनसे गाड़ी रुकवाता है और कहता है रुकिए रुकिए रुकिए, अभी एक चीज़ आप भूल गए। तो वो कहते हैं अच्छा अब क्या भूल गया, मैंने तो तुझे सब कुछ वो कर दिया। तो बोले नहीं नहीं अभी एक चीज़ भूल गए। फिर बाद में वो कहते हैं क्या? बोले मेरे laddu gopal के लिए मैंने तो बोला था ना, उनने आपको भेजा है तो उनने ये नहीं बोला कि मुझे गोपाल कुछ खाने के लिए भी बोला था। तो बोले अरे अरे बोला था, मैं तो भूल ही गया था। फिर वो कहते हैं अच्छा बताओ क्या ले? तो वो बोलते हैं कि मेरे laddu gopal को, गोपाल कहता है मेरे laddu gopal को लड्डू बहुत पसंद है, तो उसके लिए laddu gopal के लिए एक डिब्बा वो लड्डू लेते हैं और है तो उसको लड्डू देते हैं और बोलते हैं कि जाओ तुम भोग लगाना और अपनी मैया को बोलना कि अब वो पढ़ाई की मेरी बिल्कुल टेंशन नहीं ले और मैं अब उसको तुम्हारा हर महीने स्कूल में जो भी खर्चा आएगा मैं करूँगा। ऐसे करके उसका एडमिशन हो जाता है। गोपाल घर आता है, इतनी सारे बैग, मतलब बैग में बुक्स, यूनिफॉर्म, इतनी सारी चीज़ें देख के तो वो जो मैया थी वो तो देख के रह जाती हैं कि ये तुझे कहाँ से मिला, ये किसने दिया। ऐसे देख के पहले तो वो बहुत ज़्यादा खुश होती हैं और सबसे पहले laddu gopal को धन्यवाद देती हैं कि भगवान ये आपने क्या चमत्कार कर दिया कि कल गोपाल ने बोला और आज आपने पूरी कर दी उसकी इच्छा, ये क्या हो रहा है। और फिर बाद में वो पूछती हैं गोपाल से कि गोपाल ये क्या है। फिर वो गोपाल एक एक से सारी बात बताता है कि मैया मैं मुझे स्कूल के पास एक मेरे laddu gopal ने ही किसी को भेजा था और वो बोल रहे थे कि मैं laddu gopal ने ही मुझे भेजा है। तो वो हाथ जोड़ के ऐसे प्रार्थना करती हैं भगवान के पास और जाके इतना रोती हैं, इतना रोती हैं कि सच में आप बहुत कृपालु हो, बहुत दयालु हो भगवान, जो कि आप हम जैसे गरीबों की भी सुनते हो और उस बच्चे की भी आपने सुना।
फिर क्या होता है कि वो जो गोपाल होता है ना, और वो पढ़ लिख के इतना अच्छा इंसान बन जाता है। उसको पहले तो बहुत अच्छे स्कूल में उसका एडमिशन होता है और बहुत अच्छे से वो पढ़ पढ़ा पढ़ने में भी बहुत होशियार था गोपाल। नंबर वन का स्टूडेंट बनता है, स्कूल पास करता है, कॉलेज में एडमिशन होता है। आखिरी में वो एक बहुत बड़ा डॉक्टर बनता है, सर्जन बनता है। डॉक्टर बनने के बाद गोपाल गरीबों की बहुत मदद करता है, उनसे कभी पैसा नहीं लेता है। जितने भी गरीब होते हैं उनको निःशुल्क सेवा करता है और हफ्ते में एक दिन बिल्कुल फ्री रहता है उसका इलाज। कोई भी आए वो बिल्कुल एक रुपये भी नहीं लेता। इतना अच्छा मतलब बड़े होके इतना अच्छा ये गोपाल बन जाता है, इतना अच्छा इंसान निकलता है। और वो जिन्होंने इसको पढ़ाया हुआ था वो भी एक बहुत बड़े सर्जन होते हैं, वो भी बहुत बड़े सर्जन थे, तभी तो इसको गोपाल को डॉक्टर ही बनाया, क्योंकि डॉक्टर हमेशा यही चाहता है कि वो किसी को डॉक्टर मतलब अपने बच्चे को डॉक्टर ही बना सके। तो उसने बहुत अच्छे से गोपाल को पढ़ाया, बहुत अच्छे स्कूल में एडमिशन कराया और फिर लास्ट में उसको उसको भी डॉक्टर बना दिया। तो ये सब कुछ लड्डू गोपाल की कृपा की वजह से हुआ है। और है तो क्या करता है ये गोपाल की बहुत सालों की डॉक्टरी करने के बाद फिर ये एक हॉस्पिटल अपना खुद का खोलता है, जिसका नाम ये लड्डू गोपाल के ऊपर रखता है और उसमें हफ्ते में एक दिन निःशुल्क सेवा चलाता है। आप कोई भी आए, ये नहीं कि गरीब आएंगे उसके लिए अलग और बड़े आएंगे, कोई भी आए उसमें कोई भेदभाव नहीं। और ऐसे करके उसका बहुत बड़ा हॉस्पिटल हो जाता है। धीरे धीरे करके बहुत बड़ा वो शहर का नंबर वन डॉक्टर हो जाता है। जो जितना बड़ा डॉक्टर उतना ही सभ्य, उतना ही नम्र इंसान होता है। फिर उसकी मैया और उनकी तो जीवन कैसे बदलता है आप पूछो नहीं। तो ऐसी होती है हमारे लड्डू गोपाल की कृपा की एक भिखारी बच्चे को भी, एक इतने गरीब बच्चे को भी जो इतने बड़े पद पर पहुंचा देता है। तो वो ये है लड्डू गोपाल की कृपा। तो आप भी हमेशा लड्डू गोपाल के ऊपर विश्वास रखिए, श्रद्धा रखिए और निस्वार्थ भक्ति करिए, उसमें कोई स्वार्थ ना हो, ऐसी भक्ति करिए तो लड्डू गोपाल भी अपनी कृपा ज़रूर बरसाते हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट satya ghatna के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए।